नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। जितने भी विचारधाराएं थी, कुछ विचारधाराओं की चर्चा हमने पिछले वीडियो नोट में की। रिवाइज तरीके से हम इनकी चर्चा कर रहे हैं, विस्तृत चर्चा नहीं कर रहे हैं क्योंकि एग्जाम पास में है। हमें ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स को रिवाइज करना है, रिवीजन तरीके से देखना है ताकि उसमें मोस्ट जो फैक्ट हैं हमारी आंखों के सामने आ जाएं और परीक्षा में यदि हम दिखे तो हम उन विचारधाराओं को समझने में हमें मदद मिले। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो नोट। इसमें हम पहला देखते हैं दोस्तों साम्यवाद। तो देखिए साम्यवाद जो है ना, इसकी विशेषताएं देख लीजिए आप। निजी संपत्ति का इसमें कोई भी स्थान नहीं होता। साम्यवाद में क्या होता है, निजी संपत्ति का कोई भी स्थान नहीं होता। यहाँ पे क्या होगा कि वर्ग वर्ग विभेद मिट जाएगा। साम्यवाद की जब स्थापना हो जाएगी ना, तो वर्ग वर्गों का जो विभेद है आपस में, जो अंतर है वर्गों में, ये क्या हो जाएगा, मिट जाएगा। और इतना होने के बाद में क्या होगा, राज्य नामक जो संस्था है वो भी लुप्त हो जाएगी। तो राज्य नामक संस्था जब लुप्त हो जाएगी ना, तो साम्यवाद का क्या हो जाएगा, स्थापना हो जाएगी। लोग यहाँ पर मिलजुल कर रहेंगे। इसे समाजवाद की ही उन्नत अवस्था हम कह सकते हैं। समाजवाद की ही एक उन्नत अवस्था का नाम दे दिया हमने, साम्यवाद कह सकते हैं इसको। इसमें जो नियम होता है मुख्य साम्यवाद में, वो नियम है हर एक से अपनी क्षमता के अनुसार और हर एक को अपनी आवश्यकता के अनुसार, ठीक है। जो भी उत्पादन, वितरण और विनिमय वाली जो ये प्रणाली है ना, इसका इस हिसाब से बंटवारा हो कि जिसमें हर एक की अपनी क्षमता के अनुसार और हर एक को अपनी आवश्यकता के अनुसार चीजें आसानी से उपलब्ध हो जाएं। तो कहने का मतलब साम्यवाद में साम्यवादी जब व्यवस्था बैठेगी तो उसके अंदर राज्य का लोप हो जाएगा, राज्य का कोई भी कार्य नहीं रहेगा और वर्ग विभेद भी मिट जाएगा, निजी संपत्ति का यहाँ पे कोई स्थान नहीं होगा। तो ये दो तीन पॉइंट आपको यहाँ पे ध्यान में रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आदर्शवाद। आदर्शवाद को प्रत्ययवाद भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रत्ययवाद। इसको आइडियलिज्म बोल देते हैं हम, ठीक है। प्रत्यय मतलब आइडिया होता है। तो अब ये क्या होता है, आदर्शवाद में क्या होता है, भौतिक जगत की तरह सामाजिक व राजनीतिक संस्थाएं भी विचार तत्व या प्रत्ययों की अभिव्यक्ति हैं। आदर्शवाद में बताया गया है कि जैसे भौतिक तत्व की तरह ही क्या है, सामाजिक और राजनीतिक जितनी भी संस्थाएं हैं वो विचार तत्व या फिर अपने आइडियाज की अभिव्यक्ति है। हमारे जो विचार हैं उनको वो अभिव्यक्त करती हैं, वो राजनीतिक और सामाजिक संस्थाएं। ये आदर्शवाद है, ठीक है। अब आदर्शवाद में देखिए इनके जो आधुनिक जो इनके समर्थक है वो है इमैनुअल कांट, ठीक है, हेगल, टी एच ग्रीन और बोसांके। ये तो आधुनिक समर्थक है। ऐसे प्लेटो और अरस्तु इसके परंपरागत दृष्टिकोण के आदर्शवाद के समर्थक हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आदर्शवाद क्या है? दार्शनिक या आध्यात्मिक सिद्धांत भी कहलाता है। आदर्शवाद की जो प्रकृति है वो कैसी है? दार्शनिक या फिर आध्यात्मिक सिद्धांत हम इसे कह सकते हैं। आदर्शवाद राज्य व व्यक्ति के हित में कोई भी विरोध नहीं करता। देखिए यहाँ पर ये सबसे अच्छी बड़ी बात है कि आदर्शवाद ये ऐसी विचारधारा है जो राज्य और व्यक्ति के हित में कोई भी विरोध दर्ज नहीं करता। ठीक है, राज्य को अनिवार्य संस्था मानता है। व्यक्ति, व्यक्ति का व्यक्तित्व विकास करना है, समाज का विकास करना है, तो आदर्शवादी कहते हैं कि राज्य तो अनिवार्य संस्था है। क्या है? राज्य अनिवार्य संस्था है। इतनी बातें हमें समझते हुए जाना है। आदर्शवाद राज्य व्यक्ति का ही व्यापक रूप समझता है, व्यक्ति का ही बड़ा रूप राज्य को मानता है। राज्य को अनिवार्य माना गया है, राज्य व व्यक्ति के बीच में कोई भी विरोध नहीं माना गया है आदर्शवादी आइडियलिज्म या प्रत्ययवाद के अंदर। ठीक है, अब देखिए आदर्शवाद का जो संबंध है ना, वो क्या है से ना होकर क्या होना चाहिए से है। ठीक है, तो ये आदर्शवाद का क्या है संबंध है, जिसके अंदर क्या है से ले क्या है इस पे ध्यान नहीं दिया जाता, बल्कि क्या होना चाहिए समाज में इसके ऊपर ध्यान दिया जाता है। तो ये हुआ दोस्तों आदर्शवाद। नेक्स्ट हम देखते हैं फासीवाद, जिसको इंग्लिश में फासिज्म कहते हैं। ये देखिए, ये 20वीं शताब्दी में पहले विश्व युद्ध के बाद में, वर्ल्ड वार के बाद में इटली में अधिनायकवादी विचारधारा के रूप में आया फासीवाद। ठीक है, अब इटालियन भाषा के फैसिज्म से बना फैसियो, और जिसका अर्थ होता है लकड़ियों का गट्ठर। अब देखिए लकड़ियां बिखरी पड़ी हैं, अनेकता मतलब एकता नहीं है उनमें। जब लकड़ियों का गट्ठर बना दिया तो वो किसका सूचक है? एकता का। तो फांसीवादी जो, फांसीवादी जो विचारधारा है वो एकता की सूचक है। किसकी सूचक है? एकता की। वैसे फांसीवादी का अर्थ कुल्हाड़ी भी होता है। फांसीवादी में का अर्थ क्या होता है? शाब्दिक अर्थों पे बात करें तो कुल्हाड़ी भी होता है, जिसका अर्थ होता है काटना। अब देखिए बाहरी नीति से फांसीवादी युद्ध प्रेमी होते हैं। यदि फांसीवादियों की हम बाहरी क्षेत्र की नीतियों की बात करें तो ये युद्ध प्रेमी होंगे। कैसे? युद्ध प्रेमी। इनका जो नारा है वो है दोस्तों एक राष्ट्र एक दल और एक नेता। फांसीवादियों का ये नारा है, ये भी हमें ध्यान में रखना है। एक राष्ट्र एक दल और एक नेता का नारा फांसीवादी विचारधारा का है। फांसीवादी जो विचारधारा है ये राज्य को दैवीय या नैतिक संस्था मानती है। ये चीजें हमें बिल्कुल यहाँ पे ध्यान में रखनी है, कंफ्यूजिंग करने वाली है सारी विचारधाराएं आपस में इंटरफेयर करती हैं बहुत तगड़े तरीके से और हमें कंफ्यूज कर देती हैं। तो राज्य को दैवीय और नैतिक संस्था मान दिया किसने? फांसीवाद ने। फांसीवादी विचारधारा के अंतर्गत ही कहा गया कि प्रजातंत्र जो है वो मूर्खों का शासन होता है। किसका शासन होता है? मूर्खों का शासन होता है। अब देखिए फांसीवादी के समर्थक या इनके जो स्थापनकर्ता थे वो कौन थे? मुसोलिनी इटली में और हिटलर जर्मनी में, जिन्होंने फांसीवाद विचारधारा को ही एक नाजीवाद के नाम से शुरू किया था। किसके नाम से? नाजीवाद के नाम से जर्मनी में हिटलर ने फासीवाद का ही एक रूपांतरण के रूप में स्थापित किया, ठीक है। तो ये फासीवाद हमें समझ में आ गया, इसका अर्थ क्या होता है, ये इनकी प्रक-, इनकी प्रकृति क्या होती है, इनका नारा कौन सा है, राज्य को ये क्या मानते हैं और प्रजातंत्र के बारे में इनके क्या विचार हैं। तो बस इतने से हमें हिंट चाहिए जिससे हमें उस विचारधारा को पकड़ सकें, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे व्यक्तिवाद। देखिए जो व्यक्तिवाद विचारधारा है ना, ये J S Mill, Adam Smith और स्पेंसर, इन लोगों के द्वारा ये विचारधारा जन्मी। जे एस मिल के द्वारा John Stuart Mill, Adam Smith और स्पेंसर, ये मुख्य विचारक हैं जिन्होंने अपने विचारों में व्यक्तिवाद को जन्म दिया। देखिए व्यक्तिवाद से सीधी सी बात तो ये दोस्तों, यहाँ पे केवल और केवल व्यक्ति पे ध्यान दिया जाएगा। किस पे ध्यान दिया जाएगा? व्यक्ति पे। तो व्यक्ति पे ध्यान दिया जाएगा तो राज्य को ये आवश्यक बुराई मानते हैं। क्या मानते हैं? राज्य को एक आवश्यक बुराई मानते हैं। राज्य का यह कर्तव्य है कि यह व्यक्ति के जीवन में न्यूनतम हस्तक्षेप करे या हस्तक्षेप करे ही ना। राज्य का ये कर्तव्य होना चाहिए व्यक्तिवादियों के अनुसार कि भाई व्यक्तियों के जीवन में, हमारे जीवन में राज्य न्यूनतम हस्तक्षेप करे, रोका टोकी ना करे या फिर हस्तक्षेप ही ना करे, ठीक है। न्यूनतम हस्तक्षेप की बात करते हैं ये। और योग्यतम ही सफल होते हैं, ये ऐसे कहते हैं व्यक्तिवाद, व्यक्तिवादी कहते हैं कि भाई योग्यतम ही क्या होते हैं, सफल होते हैं। जो योग्य नहीं होते वो समय की मार से नष्ट हो जाते हैं, विनिष्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज भी हमें ध्यान में रखनी है कि योग्यतम ही सफल होते हैं। ये किस विचारधारा के अंतर्गत माना गया है? तो ये व्यक्तिवाद है, ठीक है। इसके J S Mill, Adam Smith, Spencer, इन्होंने इसको जन्म दिया एक तरीके से। और इनके आधुनिक जो समर्थक हैं वो है दोस्तों नॉर्मन एंजल, वॉलास और मिस फॉलेट। मिस फॉलेट की एक पुस्तक भी है, ये भी हम यहाँ पे ध्यान रख ले तो अच्छी बात होगी, the new state. The new state पुस्तक किसकी है? मिस फॉलेट की, ठीक है। तो ये हुआ व्यक्तिवाद। आई होप क्लियर तो पहले से होगा आप लोगों को, थोड़ा सा रिमाइंड हो रहा है जल्दी से, और रिवीजन ही होना चाहिए फिलहाल तो, क्योंकि पढ़ तो हम बहुत सारा लेते हैं। अब देखिए गांधीवाद, गांधीवाद से सीधा सीधा संबंध गांधी जी पे जाता है, ठीक है। गांधी जी ने जो दर्शन दिया, जो गांधी जी के सिद्धांत थे, वो गांधीवाद के नाम से हुए। देखिए महात्मा गांधी की प्रणाली पर यह आधारित है, स्पष्ट है, इसमें कोई दो राय नहीं है। धर्म को नैतिक उत्थान का इन्होंने साधन माना। तो प्रश्न बनता है, आसान बनता है लेकिन कंफ्यूजिंग होगा कि भाई धर्म को नैतिक उत्थान का साधन किस विचारधारा के अंतर्गत माना? तो हमें आंसर देना है गांधीवाद। प्रत्येक अगर ऑप्शन में आए तो ठीक है, प्रत्येक व्यक्ति को अपने उपयोगी वस्तु की प्राप्ति हेतु श्रम करना चाहिए। गांधीवाद में ये कहा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति, व्यक्ति चाहे मैं, चाहे आप, चाहे और कोई हो, उनको जो भी चीज उपयोगी हो उसकी प्राप्ति के लिए उन्हें क्या करना चाहिए? श्रम करना चाहिए। ऐसा किस लिए कहा? ऐसा इसलिए कहा, यदि वो श्रम करेंगे तो भुखमरी, और बेरोजगारी ये क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी और उनको उनकी जो आवश्यकता की वस्तु है वो भी उन्हें प्राप्त होने लग जाएगी। यहाँ पे देखिए गांधी जी का न्यासिता और ट्रस्टीशिप का सिद्धांत गांधीवाद के अंदर दिया गया है। तो ट्रस्टीशिप और न्यासिता एक ही बात है। ट्रस्टीशिप का मतलब ये होता है कि भाई जो भी संपत्ति है, संपत्ति का उपयोग जो होना वो सभी के लिए हो। किसके लिए हो? सभी के लिए हो, अच्छे कामों के लिए हो। ईश्वर ने हमें इस संपत्ति का केवल संरक्षक बनाया है, हम इसे पूरे समाज के लिए, पूरे देश के कल्याण के अंदर इसको खर्च करें, लगाएं। ठीक है, हम इसको निजी संपत्ति के रूप में इकट्ठा कर सकते हैं, लेकिन जब हम इसको खर्च करने की बारी आएगी तो सार्वजनिक रूप में हम इसे खर्च करेंगे। तो ये ट्रस्टीशिप का सिद्धांत था सरल शब्दों में समझने के लिए। अब देखिए गांधीवाद सर्वोदय से जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है? सर्वोदय से। किसी एक वर्ग के लिए नहीं, किसी एक समाज के लिए नहीं, संपूर्ण राष्ट्र के लिए, समस्त मानव जाति के लिए सर्वोदय से सिद्धांत गांधीवाद क्या हुआ है, जुड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि ये गांधीवाद है जो ट्रस्टीशिप, अहिंसा, ठीक है, धर्म, इन चीजों की बातें करता है। अब देखिए गांधीवाद का यदि मूल मंत्र की बात आए तो इनका मूल मंत्र है दोस्तों अहिंसा। क्या है गांधी जी का? अहिंसा। अब यहाँ पे देखिए गांधी जी या गांधीवाद में कहा गया है कि जब सभी मनुष्य अहिंसा का पाठ सीख जाएंगे, मतलब इनका मूल मंत्र ये अहिंसा है, तो जब सारे मनुष्य हैं जो हम मानव जाति है अहिंसा का पाठ सीख जाएंगे तो समाज में कलह, संघर्ष, भय, अपराध का कोई स्थान ही नहीं होगा। मतलब ये चीजें समाज में देखने को ही नहीं मिलेंगी। तो ये थी दोस्तों गांधीवाद। अब चलते चलते मैं आपको एक छोटी सी बात मार्क्सवाद की बता देता हूँ। देखिए मार्क्सवाद से आप लोग अच्छे से आ, मतलब जानते हैं मार्क्सवाद को कि भाई कार्ल मार्क्स का था ये और 20वीं शताब्दी में आया। कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंगल्स, ठीक है, ये इसके अंदर जुड़े हुए थे। तो इन्होंने क्या किया कि भाई समाजवाद को वैज्ञानिक आधार पर पुष्टि की। इन्होंने बताया कि समाज के अंदर दो वर्ग बन जाते हैं, एक तो शोषक और एक, एक तो जो शोषण करता है और एक जिसका शोषण होता है, ठीक है। तो ये भौतिक, ये जो मार्क्सवाद का दार्शनिक आधार है ये क्या है जी? भौतिकवाद है। क्या है? भौतिकवाद है। तो इस रूप में मार्क्सवाद आधुनिक युग में संपूर्ण विश्व के कामगार वर्ग को पूंजीपति वर्ग के विरुद्ध संगठित होने का क्या देता है? संदेश देता है। तो इस प्रकार से ये क्या था? मार्क्सवाद। तो हमने कुछ आपको और ये जितने भी के विचारधाराएं थी हमने आपको इनसे ओतप्रोत करवाया, आपको रिवाइज करने में मदद करवाने की पूरी कोशिश है। आगे भी हम टॉपिक्स आपको देते रहेंगे। अभी तो 4-5 दिन है एग्जाम से पहले, 3 तारीख तक हम आपको बहुत सारे टॉपिक्स का रिवीजन करवा चुके होंगे। बस आप जुड़े रहिए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। वीडियो नोट देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।